Hello everyone, Be Bachelor of Mathematics channel में आप सभी लोगों का स्वावत है तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि सब ग्रूप क्या होता है और उसमें हमने ये देखा था कि किसी भी एक non-empty set को सब ग्रूप दिखाने के लिए क्या उसकी necessary condition होती है तो हमने उसमें पढ़ाता कि alpha और beta कोई भी अगर दो element दिये हो किसी भी एक set के अगर c alpha प्लस beta उसी set में belong करता है तो वो उसका क्या कहलाता है sub space कहलाता है तो इसी तरीके से हम लोगों को questions में भी क्या दे दिया जाएगा एक set दे दिया जाएगा और हमें इस condition को follow करना होगा कि c alpha प्लस beta अगर उसी set में लाई करेगा तो वो हमारा subgroup होगा और नहीं तो वो नहीं होगा तो देखें यहाँ पर कुछ example दिये गए हैं सर के notes में जहाँ पर लिखाएगे fn अब आप लोग इस सब्द से परचित हो जगए होंगे f की power n मतलब function यह set of enterples का है जो कि किस पर f field से बना हुआ है the set of enterples which of the following set of vectors alpha जो कि क्या है alpha vectors का set है अब जायर जीवात f की power n है तो मतलब एक element में कितने इसमें numbers होंगे n numbers होंगे तो x1, x2, x3 n numbers का यह हमारा एक अकेला vector दिया गया है ठीक है तो इसे हमें दिखाना है in f और यह क्या है f मतलब x1, x2, x1 यह अलग-अलग कहां लाई करेंगे field में लाई करेंगे हम अपने पिछले वीडियो में बता चुके हैं तो यह हमें दिखाना है यह f n जो vector है इसका sub space बनाया है मतलब क्या हमने कुछ element f n से ले लिए गए हैं इस तरीके से जिसे alpha जो है इस तरीके का element ले लिए हैं और उससे एक set बनाया है w नाम का अब हमें यह दिखाना है कि वो जो set w है वो f n का sub space होगा तो sub space दिखाने के लिए हम दो काम कर सकते हैं या तो हम लोग अपना scalar multiplication और vector addition quantity से हम सारी की सारी quantity को proof करें यहां जो vector space की जितनी भी quality होती थी उनको proof करें तो हमारा w तब vector space हो सकता है यह हमने जो अपने पिछले वीडियो में c alpha प्लस beta belongs to w निकाल था या हम लोग direct condition apply कर देते हैं तो यहां पर question दिया है का है कि alpha कोई भी w का member है और इस तरीके का alpha है कि उसका पहला element जो है वो किस condition को follow करता है 1 plus x2 को follow करता है तो जिल लोगों को अगर मतलब sir के method से समझ में आए वो आप लोग इस तरीके से sir का मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोग इस तरीके से समझ लीजिएगा मेरे पास एक दूसरा method है इसको बताने का ठीक है तो मैं अपने उस method से आप लोगों को बताऊंगा तो हाई होब आप लोगों नोट कर लिये होगा sir का तो चलिए देखते हैं हम किस तरीके से आपको इस चीज को प्रूफ करना बताते हैं तो देखिए वही question हमारे सामने लिखा है alpha एक लिया गया है और x1 बराबर 1 प्लस x2 लिया गया है हम मानते हैं कि हम सबसे पहले कोई भी एक set बना लेते हैं मान लेते हैं कि यह जो w हमने लिया है यह एक हमने subset बना लिया है किसका f की power n का जिसमें किस तरीके के element है alpha तरीके के element है जिसमें x1, x2, dad, dad, xn इस तरीके के element है और किस condition को यह follow कर रहा है 1 प्लस x2 की condition को follow कर रहा है अब हम लोग जानते हैं कि हमने पिछली condition आपको क्या बताई है c alpha प्लस beta मतलब हमें क्या एक alpha भी चाहिए एक beta भी चाहिए हमने माना let alpha, beta यह सारे किसके member है w के member है और यह लिये किसमें गए है साथी साथी किसके member होंगे alpha, beta यह member होंगे किसके f की power n के भी member है तो हम यहाँ पर मानते है alpha बराबर हमारा क्या है x1, x2, x3, xn इस तरीके से है ठीक है तो जब यह alpha member है उसका तो यह condition follow करेगा यानि x1 बराबर 1 प्लस x2 main हमारी यह condition है यहाँ पर जबी भी हम element लिखेंगे तो इस condition को बगल में ही लिख लेंगे क्योंकि यह हमारी use होगी condition ठीक है तो हमने क्या किया इसको equation 1 नाम दे दिया है ठीक है फिर हमने क्या लिए beta एक और element ले लिया है जिसके element क्या है y1, y2, y3, d, d, yn इस तरीके से तो अगर यह इसका element है तो यह भी condition फालो करेगा मतलब y1 बराबर क्या होगा 1 प्लस y2 क्योंकि दोनों w के element है और किसी भी set जो होता है वो अपनी properties को फालो करता ही है ठीक है अब हमने कहा था कि इनका c alpha प्लस beta निकाले यहनि c alpha प्लस beta हम लोग निकाले है तो जब हम लोग c alpha प्लस beta करेंगे मतलब c x1, x2, x3, xn plus y1, y2, y3, yn इस तरीके से हम लोग इसको फालो करेंगे अब यह क्या करेगा पहले तो इसमें scalar multiplication होगा और फिर बाद में x1 प्लस y1 इसका addition हो जाएगा तो देखते हैं यह किस तरीके से work करेगा तो यह operation को जो हम लोग बर कराएंगे तो यहाएगा c x1 प्लस y1, c x2 प्लस y2, c x3 प्लस y3, c xn प्लस yn तो इस तरीके से क्या कर लिया हमने उनी दो element से एक नया element इसका क्या बना लिया c alpha प्लस beta बना लिया हमें क्या proof करना है कि जो c alpha प्लस beta है वो भी w का element होगा यही तुमने अपनी theorem में क्या था अगर ऐसा हो जाता है तो w क्या हो जाएगा सब space हो जाएगा f की भावर n खा मतलब इस w के element होने के लिए मतलब क्या condition थी w के element के होने के लिए condition हमारे पास यह थी कि जैसे यह सारे element दिया है तो इसमें से पहला element ले ले हम लोग और वो पहला element किसके बराबर आना चाहिए 1 प्लस y2 के बराबर आना चाहिए तो चलिए यह भी हमने एक नया क्या कहते है एक element बनाया है तो हम लोग क्या करते है according to the condition condition के according हम लोग क्या करते है इसका अपना पहला element लेते हैं तो हमने क्या लिया CX1 प्लस Y1 हमने ले लिया लेकिन हम लोग अभी जानते हैं अभी हमने उपर देखा था X1 की value क्या थी 1 प्लस X2 थी और Y1 की value क्या थी 1 प्लस Y2 थी तो हम लोग क्या करेंगे equation 1 और 2 से इसमें value put कर देंगे तो यहाँ पर क्या आएगा 1 प्लस X2 आगया हमारे पास में और यहाँ पर क्या आएगा 1 प्लस Y2 हमारे पास आगया तो चलिए देखते हैं यहाँ पर C का multiply होगा मतलब C प्लस CX2 प्लस यहाँ पर 1 प्लस Y2 आजाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखते हैं हम लोग CX2 प्लस Y2 को एक साथ मिले लेते हैं तो यहाँ आएगा 1 प्लस C प्लस CX2 प्लस Y2 अब देखिए क्या हुआ आना तो था 1 प्लस Y2 मतलब second element second element इसका तो आ रहा है और 1 भी आ रहा है लेकिन यह C जो यह C टर्म जो insert हो गया है इसने क्या कर दिया है इसने इस पूरी condition को interrupt कर दिया है मतलब क्या हो गया इस C ने हमारी total की total condition को खराब कर दिया है अब यह C केवल उस case में यह जो W है वो क्या कहते हैं member हो सकता है इसका जब यह वाला C 0 हो लेकिन अब यह वाला C तो 0 होगा नहीं क्योंकि यह C क्या है constant है और C है किसका member field का member है तो क्या होगा इस C का कुछ भी मान हो सकता है और यह क्या हुआ 1 प्लस Y2 की condition नहीं है अगर 1 प्लस Y2 की condition फालो करता तो 1 प्लस सिर्फ इसका यह Y2 वाला मतलब दूसरा वाला element आना चाहिए था यहाँ पर लेकिन C ने इसको आ करके interrupt कर दिया है ठीक है तो यह क्या हो गया इस तरीके से हमें यह पता चला कि C alpha plus beta C यहाँ पर यह इस तरीके से आएगा C alpha C यहाँ पर X1 plus Y1 हम लोगों इसका member लिया था ठीक है तो हमें यह पता चला C alpha plus beta is not the element of W so W is not sub-space तो यह W sub-space नहीं होगा इसी से related एक question हम आपका और करा दे रहे हैं फिर कुछ question हम homework पे देंगे आप लोगों की book में इसे बहुत सारे questions दिया होगे और 100% इससे एक question हम लोगों के paper में आता ही है पाँच नमबर तक का तो आप लोग इससे related जितने भी questions मिलेंगे सब करेंगे तो चलिए इसी का second question हम लोग देखते हैं second में इसी group पे condition क्या दे दी गई है x1 बराबर 0 condition दे दी गई है चलो इस condition से हम लोग देखते हैं सवाल को तो अब हम लोग क्या मनते हैं उसी तरीके से alpha, beta is the element of w हम लोग माल लेते हैं ठीक है alpha की value यहाँ पर क्या दे रखी है x1, x2, x3 इस तरीके से xn तक दे रखा है ठीक है और इसकी condition क्या है कि x1 बराबर 0 जैसा कि हमने अभी बताया मतलब जो पहला element लें वो 0 हमारा आना चाहिए इसी तरीके से हमने बीटा ले लिया तो वो हमारा क्या आ गया इस तरीके से यहाँ पर y1, y2, y3, yn इसमें क्या condition लगेगी y1 बराबर 0 क्योंकि दोनों w के element है अब हम लोग इसका c α प्लस बीटा निकाल लेते हैं तो पहले से हम लोगों को पता है cx1 प्लस y1, cx2 प्लस y2, cx3 प्लस y3 डड़ ड़ ड़ cxn प्लस yn ठीक है तो इस तरीके से क्या हो जाएगा हमें एक और set मिल जाएगा अब हम condition के according क्या करेंगे हमें पहला element 0 दिखाना है तो हम लोग इस group का पहला element लेंगे मतलब according to condition हमने क्या किया है इसका पहला element ले लिया cx1 प्लस y1 अब हम लोग क्या करें cx1 प्लस y1 इसको हमने equation 1 माल ले इसको हम लोग equation 2 माल ले और equation 2 से हम लोग y1 की value यहाँ 0 रखेंगे तो यह क्या हो जाएगा c into 0 प्लस 0 तो इसके मान क्या आ जाएगा 0 मतलब क्या हो गया इसने वही condition फालो कर ली हमने इसका पहला element लिया और हमारा cx1 प्लस y1 हमारा क्या आ गया 0 आ गया मतलब क्या कर दिया इसने subgroup की total जो condition थी वह फालो कर दी मतलब क्या हो गया c alpha प्लस beta जो हो जाएगा वह हमारा element हो जाएगा किसका w का so w is sub space ठीक है तो हमारा w क्या हो गया sub space हो गया इसी तरीके से आप लोग क्या करेंगे सारे सवाल लगाएंगे जितने भी दिये हुए है बहुत आसान method है और बहुत ही authentic method है easy method है और बहुत आसानी से आप लोगों को आ जाएगा 100% इससे एक question आता है आप मैं कुछ questions आप लोगों के सर के उससे दिखा देता हूँ सर ने इस method से नहीं किया कि 2007-2012 में आया है और ये question 2011 में आया है उसके बाद में हमारे पास में नीचे कुछ questions दिये गए हैं ये A, B और C questions दिये गए हैं ठीक है? यहाँ पर भी alpha किसके A1, A2, A1 के बराबर है जो कि real numbers का set है real numbers का set बनाया है कि set बनाया गया है किस पर R की power N पर मतलब real numbers of enterples पर यहाँ पर ये तीन question करेंगे 2008 में आया है, 2009, 2014 में दो बार पूछे गए हैं इनको करके देखिए, और ऐसा कोई question होता है जो नहीं आता है, तो आप मुझे comment box में लिखिएगा, मैं उसके उपर फिर से एक वीडियो बना दूँगा thank you so much, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, अगले वीडियो में ज़्यादा तर theorem सी होगी, मैंने बताया है क्योंकि questions ही जी होते हैं इसके main theorem सी समझाना बहुत कठीन होता है तो हम लोग theorem पर ही ज़्यादा बात करेंगे thank you so much, मिलते हैं हमारे next वीडियो में